अंबिकापुर मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के मात्र एवं शिशू अस्पताल से 5 दिसंबर को एक संसनी खेस मामला सामने आया था SNCO वोड में चार नवजाद बच्चों के मौत पे हरकंप मच गया था जिसके बाद खुब पॉलिटिकल ड्रामा देखने को मिला एक दरफ परिजन अपने बच्चों की मौत को लेकर सदमे में थे वहीं अस्पताल राचनीती का अखाड़ा बना हुआ था परिचनों ने हॉस्पिटल प्रबंधक पर कम भी रारोप लगाए है नवजाद बच्चों की मौत के पीछे कारण बिजली का चला जाना बताया जा रहा है हाला कि हस्पताल प्रबंधन में इस आरोप को नकार रखा है परिचनों ने अंबिकापुर कलेक्टरेट पहुचकर जंदर्शन में आवेदन देकर कारवाई की मांग की है लेटर में रखने के बाद थंधा से उन्हों का मौत हो गया इसी के लिए मैं आवधन देने आया था विजली आधा एक घंटा से जादा लाइट कट गया था इसी के वज़ा से वह हो वह सुआ ही लाइट कटने के माद वह सब हो गया था और दरसल ये सारा मामला 5 दिसंबर का है परिजनों ने बिजली गोल होने के कारण नवजाद बच्चों के मौत होने का कारण बताया है चांच करने पर पता चला कि मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के अंदर 9 जनरेटर लगाए गए है अलग-अलग यूनिट के लिए अलग-अलग जनरेटर से सप्लाई दी जाती है चार इलेक्ट्रिशन हॉस्पिटल में काम करते हैं तीन करमचारी दिन में जूटी करते हैं तो रात में मात्र एक करमचारी पर 9 जनरेटर का भार होता है जनरेटर का उसका लगा है मेजर ओटी का लगा है यह पूरा इजनरेटर की दर सफलाई है अधर नवजात बच्चों के मौत के बाद मेडिकल कॉलेज के टीन ने कई नरदेश चारी किये हैं हॉस्पिटल में सुधार करने की बाद तो जरूर कह रहे हैं लेकिन चार नवजात बच्चों की मौत पर अब भी मेडिकल कॉलेज कुछ भी कहने से बच रहा है पास्तारिक को प्रातह साड़े पांच बजे से लेकर साड़े आठ बजे तीन घंटे के अवधी में चार नवजास शिश्यों की मृत्यू एक धुकर्ट घर्टना क्रम है और इसमें विद्धित प्रवाह क्यों अवरोधित हुआ बाधित हुआ उसमें जो आटोमेटिक काम नहीं करने की बात और मैनुवल के चलने की बात हो रही है उसे तो भी प्रयास किये गए हैं वो कुछ उपकरण विदेश से आने के हैं इसलिए वह थोड़ा अधर में लटका है अधर्वाइस मैनुवल काम कर रहा है वेंटिलेटर कल के इस दुग में जाजपूरी कर मामले की रिपोर्ट सोपने की बात कही थी लेकिन अभी तक आदेश हवाही साबित हुए हैं लेहाज बिलासपूर से आए डॉक्टरों की टीम ने जाजपूरी कर ली है और देखना होगा कि किस पर काज किरती है अमिकापूर से पंजाब केसरी के लिए प्रशांत कुमार यादव की रिपोर्ट